सूर्य मतलब आप जानते हैं सूरज जैसे हम अभी बात कर रहे थे सूरज हर तरह की उर्जा का स्त्रोत है हम आज यहाँ सूरज की वज़े से हैं धर्ती और चांद की अपनी भूमिकाएं हैं लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपून सूरज है अगर सूरज की किरिने इस धर्ती पर न पड़े तो जीवन की कोई संभावना नहीं होगी यानि जीवन खत्म तो सूरज का संबंध सिर्फ प्रकाश से नहीं है हर पल आपका जीवन सिर्फ सूरज की वज़े से चल रहा है धर्ती और चांद का प्रभाव भी निश्चित रूप से है लेकिन सूरज का जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव है तो हमने एक चीज करने का फैसला किया सूरज से तालमेल बनाने का अगर आप सूर्य के चक्रों के तालमेल में हैं तो शारिरिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्सा, उर्जा इन चीजों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ती वे हमेशा आपके साथ होंगी सूरज के चक्र सवा बारा से साड़े बारा साल के होते हैं चांद के चक्र 28 दिन के होते हैं स्त्रियों का शरीर चांद के तालमेल में होता है इसी वज़ा से हम पैदा हुए हैं और इसी वज़ा से हम यहाँ हैं ये एक स्तर पर सच है लेकिन चाहे आप पुरुश है या स्त्री आपके शारिरिक सिस्टम में सूरज का योगदान और प्रभाव जबरदस्थ है सूरज न हो तो हमारी शरीर की गर्माहट भी जो जीवन का लक्षन है सिर्फ सूरज की वज़ा से है तो सूरज के साथ तालमेल कैसे बनाएं ताकि आपके चक्र बारा साल लंबे हो न की छोटे अगर आपके चक्र अगर आपके शारिरिक चक्र सूरज के चक्रों के साथ तालमेल में हो तो आपकी शारिरिक सेहत बहुत अच्छी होगी आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा यही हर उस आध्यात्मिक साधना की बुनियाद है जिसकी प्रकृती भौतिक है जिससे आप प्रकृती के चक्रों के साथ तालमेल बना पाएं आपका अस्तित्व प्रकृती में मौजूद चक्रों से मुक्त नहीं है सूर्यक्रिया का मतलब है अपने भीतरी सूरज को जागरित करना क्योंकि आपके अंदर भी एक सूरज है वरना आप शरीर का तापमान कायम नहीं रख पाते हैं न अगर आप शरीर का तापमान कायम न रख पाएं, तो आप खत्म. देखिए आप इस शरीर को या तो अस्तित्व की चाबी बना सकते हैं, या इसे अपने जीवन में एक रुकावट बना सकते हैं. अगर आप शरीर को मजबूरी भरी आदतों के साथ जीने दें, तो ये साधारन जीवन जीएगा, वही खाना, सोना, बच्चे पैदा करना, ये भी बड़ी चीज है कई लोगों के लिए. क्योंकि किसी अन्य चीज की खोज नहीं की गई है, जीवन कई अलग-अलग आयामों में घटित होता है, हर समय घटित हो रहा है, लेकिन ये ज्यादातर लोगों के अनुभव में नहीं है, दुर्भाग्य से. फिल्हाल जीवन ऐसा ही है. सिर्फ एक आयाम का बोध हो रहा है, जो कि काफी ठीक लगता है. जब आप अन्य आयाम देखेंगे, तभी समझेंगे कि किस चीज की कमी है, है ना? सूर्य क्रिया उस दिशा में एक जबरदस्ट सिस्टम है. विशेश रूप से शारिरिक और मानसिक संतुलन के लिए. ये संतुलन इतना महत्वपूर्ण क्यों है? संतुलन बहुत महत्वपूर्ण है. मान लीजिए आप साइकल चला रहे हैं. क्या आप अभी साइकल चलाते हैं? ठीक है. आप साइकल चला रहे हैं? अगर आप में जरूरी संतुलन नहीं है, तो ये अपने आप में दुनिया की सबसे महान चीज है जो आप कर रहे हैं. लेकिन अगर आपका संतुलन बहुत अच्छा है, तो आप आस-पास देख सकते हैं, मेसेज भेज सकते हैं, साइ आप जीवन में रूमांच ला सकते हैं, क्योंकि आप में संतुलन है. अगर आप में संतुलन नहोता, तो आप एक ही चीज करतें, साइकल चलाना अपने आप में महान काम होता, फिलहाल ज्यादा तर लोगों के लिए जीवन ऐसा बन गया है, पैसे कमाना खुद एक महान काम है, मन को ठीक रखना, मानसिक स्वास्थय बनाए रखना, खुद में एक महान काम है, बस शान्त रहना ही एक महान काम है, जीवन में किसी रूमांच का सवाल ही नहीं है, लेकिन अगर आप शान्त और आनंदित हैं, और बहुत संतुलित हैं, चाहे जो भी हो जाए, आप ऐसे लेकिन अगर यही खुद एक महान काम है तो आप कुछ भी नहीं करना चाहेंगे अगर मैं मुश्किल में नहीं पड़ता तो ये काफी है बहुत से लोग इस तरके रिटायर्मेंट तक पहुँच चुके हैं आपको जीवित होते हुए रिटायर नहीं होना चाहिए आप रिटायर तब होते हैं जब आप मर जाते हैं आप अपना काम बदल सकते हैं ओफिस जाने के बज़ाए कोई और काम लेकिन जीवित होते हुए आप रिटायर कैसे हो सकते हैं आप रिटायर हो गए मतलब आप मर गए है न आप अपना ओफिस छोड़ कर कुछ और कर सकते हैं, ये ठीक है